Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं SHAMSHAD SHAIKH. सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग को पता है कि मैं CREDIT CARD और इंश्योरेंस और बैंकिंग के रिलेटेड वीडियोस लेके आप लोग के लिए आता रहता हूं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग को ये बताने वाला हूं कि आप लोगों का CREDIT CARD जो आप बार बार अप्लाई करते हो वो DECLINE क्यों हो जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। मैं आप, आज आप लोग का जो डाउट्स है वो ख़त्म कर दूंगा कि क्यों आप लोग का कार्ड DECLINE हो जाता है, आप सैलरी कितना एलिजिबिलिटी रहती है, वो सारी चीज़ें मैं आज आप लोग का आप लोग को बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। और एक बात, अगर हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel Shamshad Shaikh, ताकि CREDIT CARD और इंश्योरेंस के रिलेटेड आपको वीडियोस मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, ये जो CREDIT CARD आप अप्लाई करते हो, जैसे कि आप लोग एस बी आई का अप्लाई करते हो या I C I C, H D F C, Kotak Mahindra, Standard Chartered, H S B C, American Express का CREDIT CARD जो अप्लाई करते हो, सबका अलग अलग क्राइटेरिया होता है फ्रेंड्स, और सबकी अलग अलग एलिजिबिलिटी होती है, सबका अलग अलग डॉक्यूमेंटेशन होता है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग को पता है कि अगर आपके पास कोई भी बैंक का अकाउंट होल्ड कर रहे हो, जैसे कि आप H D F C, I C I C, Kotak Mahindra bank, तो फ्रेंड्स अगर वो सैलरी अकाउंट है या आपका करंट अकाउंट है तो वो लोग आपको प्री अप्रूव्ड लोन दे प्री अप्रूव्ड CREDIT CARD दे देते हैं। आपको कोई डॉक्यूमेंटेशन सबमिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपको एक जस्ट कॉल आता है कि सर आपका हमारे साथ ये बैंकिंग में अकाउंट है, तो आपको प्री अप्रूव्ड CREDIT CARD है, इतने इतने लाख, इतने इतने थाउजेंड का लिमिट आपको प्री अप्रूव्ड है, तो अगर आप हाँ बोल दोगे तो आपको ये करंट एड्रेस या ऑफिस एड्रेस पे आपको डिलीवर हो जाएगा। तो ये होता है फ्रेंड्स एक प्री अप्रूव्ड प्री अप्रूव्ड मिलता है। और दूसरी बात यह है कि इसमें आपको जंबो लोन CREDIT CARD के अगेंस्ट आपका अगर अच्छा मेंटेन किया हुआ CREDIT CARD अच्छे से यूज़ किया हुआ है तो आपको फ्रेंड्स इसमें जंबो लोन और इंस्टा लोन का भी ऑफर आता है बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। तो आप अगर आपका cibil score अच्छे से मेंटेन किए हो, आपका time to time hundred percent आपका CREDIT CARD का पेमेंट वगैरह है, टाइम टू टाइम है, ज़्यादा लेट नहीं होता है, सो आपको इसमें मिलता है pre approved jumbo loan, insta loan. और सेकंड बात ये बता दूं आपको कि आपका CREDIT CARD क्यों DECLINE होता है। फ्रेंड्स, DECLINE इसलिए होता है कि आपको अलग अलग जैसे कि एप्लीकेशंस आए हुए हैं, आ, पैसा बाज़ार, मनी व्यू, मनी ट्रैप, दुनिया भर के एप्लीकेशंस आए हुए हैं। आप लिंक आता है, आप अगर एक जगह आप नंबर शेयर कर देते हो तो बार बार आपको नोटिफिकेशन मैसेज आने लगते हैं। तो आप क्या करते हो, उसमें आपका डेटा इनरोल कर देते हो। जैसे ही आपका पिन कोड, पिन नंबर डाल देते हो, ओ टी पी एप्लीकेशन code आता है, जैसे प्रोसेस करते हो या पैसा बाज़ार, बैंक बाज़ार से आप बार बार इनरोल करते हो आपका डेटा cibil score में, तो वो फ्रेंड्स डाउन हो जाता है, वो माइनस में चले जाता है और आपको नहीं मिलता है फ्रेंड्स CREDIT CARD. तो कभी भी याद रखिए, वन टाइम अगर एक बार CREDIT CARD आपने अप्लाई किया तो आपको थ्री मंथ या टू मंथ के बाद ही, I think मेरे हिसाब से वो थ्री मंथ के बाद ही अप्लाई करें, क्योंकि बहुत कम चांसेस होते हैं अप्रूव्ड होने का। तो एक ही बार अप्लाई करें, प्रॉपर फॉर्मेट, प्रॉपर तरीके से अप्लाई करें। अगर आपको चीज़ें नहीं पता है तो बेफजूल आपका डेटा ऑनलाइन जाके या किसी ऑफिशियल साइट पे जाके इनरोल ना करें, क्योंकि उसमें आप लोग को ये भी मालूम होना चाहिए कि पिन कोड आप कौन से कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हो, उसका प्रोमो कोड भी होता है फ्रेंड, वहाँ पे सेलेक्ट करना होता है। जो भी आप करते हो तो प्रॉपर आपके लिए जो यूज़ में हो credit card वही अप्लाई करें, कोई भी अननेसेसरीली कार्ड अप्लाई ना करें। और ज़्यादा चार्जेबल जो चार्जेस वाले कार्ड है, जैसे कि आपको यूज़ नहीं होते, प्रीमियम कार्ड आप ले लेते हो थ्री थाउजेंड, फाइव थाउजेंड या वन थाउजेंड, आपको कार्ड के चार्जेस पे करने पड़ते हैं, तो वो कभी ना करें, क्योंकि अननेसेसरीली चार्जेस पे करने से कुछ मिलने वाला नहीं है। आपको नॉर्मल सा बेनिफिट अगर आपको चाहिए, ई एम आई वगैरह चाहिए या नॉर्मल Credit card यूज़ करना है, मोबाइल फ़ोन्स आपको परचेज़ करना है, तो I think आपको नॉर्मल कार्ड में ही जब आपका काम हो जा रहा है तो आपको बड़े कार्ड लेने की ज़रूरत नहीं। बड़े कार्ड उनको ज़रूरत होती है जिनका ज़्यादा ट्रैवल वगैरह होता है, जैसे कि फ़्लाइट्स पे उनका ट्रैवल हो सकता है या कहीं बाहर यूज़ में होता है, लॉन्ज एक्सेस वगैरह के लिए होता है, domestic lounge access, international lounge access के लिए होता है। तो फ्रेंड्स वो चार्जेबल कार्ड होते हैं। कुछ कार्ड्स फ्री भी मिलते हैं, जैसे कि प्रीमियम कार्ड्स भी फ्री मिल जाते हैं। इस पर कस्टमर का अकाउंट जो मेंटेन करते हैं उसके हिसाब से कस्टमर को कार्ड भी फ्री मिलते हैं। तो बट कैसा होता है, वो मेंटेन करते हैं अकाउंट तो उसकी वजह से फ्री होता है। अगर आपको फ्री मिल रहा है तो ले लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर चार्जेस पे करके मिल रहा है तो प्लीज़ don't take it. तो नॉर्मल सा कार्ड लीजिए, वो सारे कार्ड्स इंटरनेशनली होते हैं, बट यही होता है कि लॉन्ज एक्सेस वगैरह नहीं होते हैं। बेनिफिट एडवांटेज सारे कार्ड्स में मिलते हैं जो नॉर्मल आपको यूज़ में होता है फ्रेंड्स। तो आप पिन कोड भी जब आपका दें तो पिन कोड लिस्ट होना चाहिए फ्रेंड। आप जो बैंकिंग होता है तो हर जगह वो कार्ड इशू नहीं करती है, तो कुछ पिन कोड का भी उनका क्राइटेरिया रहता है और लिमिट का, सैलरी लिमिट का रहता है फिफ्टीन थाउजेंड एंड अबो। और उसके बाद आपको ये बता दूं कि कंपनी should be listed. कोई कोई कंपनी जैसे स्टेट बैंक का है तो वो कंपनी लिस्ट में उनकी कैट ए, कैट बी सबका अलग अलग सैलरी का कैटेगरी होता है। तो एज वाइज भी हम लोग इक्कीस ईयर से जो पैंसठ ईयर्स के एज है, एज कैटेगरी भी देखते हैं। अगर आपका एज इक्कीस ईयर से एंड ट्वेंटी सिक्सटी फाइव सिक्सटी या सिक्सटी फाइव के अंदर है तो ही आपको Credit Card देते हैं। उसके बाद और सैलरी भी माइंडेड करता है कि आपकी सैलरी कितनी है, एज के हिसाब से आपकी सैलरी कितनी। अगर वो पॉलिसी में आते हो तो ही आप कार्ड अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज you can't apply. तो प्रॉपर गाइडेंस, अगर आपको प्रॉपर तरीका आपको मालूम हो तो ही अप्लाई करें, अदरवाइज़ नहीं अप्लाई करें Credit Card. और जब तक Credit Card का टर्म्स एंड कंडीशंस आप ना पढ़ लें, जब भी आप साइन करें क्रेडिट कार्ड्स के लिए जब भी फॉर्म पे, तो उसका टर्म्स एंड कंडीशन, चार्जेस जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है प्लीज़ उसके रीड करके ही पढ़ें, क्योंकि उसमें आपको आप अलग अलग फटाफट साइन कर देते हो फ्रेंड्स, उसमें आपको इंश्योरेंस वगैरह भी आपको पकड़ा देते हैं जो अलग से चार्जेस होते हैं one four nine nine five hundred rupees additionally आपको दुनिया भर के इंश्योरेंस वगैरह आपको लगा देते हैं वो लोग। कार्ड के साथ उनके टाइप होता है तो वो इंश्योरेंस भी उसके साथ भेज देते हैं, because insurance आजकल कोई ज़्यादा लेता नहीं है। तो अलग अलग टाइप्स के इंश्योरेंस होते हैं जो आपको लगा देते हैं, जैसे कि आपको अभी नॉर्मली हेल्थ इंश्योरेंस हो जाता है या कार्ड प्रोटेक्शन प्लान का होता है, अगर आपको सच में ज़रूरत है तो ही लें।
और उसके बाद फ्रेंड मैं बता दूं कि आप लोग आ, कौन से एरिया भी माइंडेड करता है कि आप कौन से एरिया में रहते हो, आपकी सैलरी, आपका डेजिग्नेशन। मैं एक बात और बता दूं कि आपको डेजिग्नेशन बहुत माइंडेड करती है at the time of applying credit card. So please be careful while signing on the declaration. Whenever you are signing on the declaration, so please be careful and read the terms and condition and then sign up for the application. And उसके बाद आपको कॉल वगैरह आते हैं, टू थ्री कॉल्स आते हैं, घर पे एक वेरिफिकेशन होता है और उसके बाद आपको card within fifteen one month maximum मान के चलो card will dispatch to your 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 current address. So this is the terms and conditions. अगर किसी को कुछ डाउट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, इंशाल्लाह I will reply to you. और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स, ताकि इस तरह का वीडियो आप लोग को मिलता रहे। Thank you so much for watching this video. Bye bye, take care, see you later.